Hello students, welcome to my YouTube channel, Computer Speed. Dear students, video को start करने से पहले, इदि आपने Computer Speed चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब वली बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक वली बटन पे क्लिक करके वीडियो को लाइक करतीजिए, साथ में Share वैल आइकन पर क्लिक करके वीडियो को Share कर दीजीगा ओके स्टूडेंट वैल आइकन को जुरू हीट करिएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट प्राफ्थ हो सके सो स्टूडेंट आए स्टार्ट करते हैं आज इस वीडियो को दीएर स्टूडेंट जैसा कि आपको पता है आज कि इस वीडियो में स्टूडेंट हम लिब्रे ओपिस राइटर के फाइल मेनू को स्टार्ट कर रहे हैं ओके स्टूडेंट आए स्टूडेंट थोड़ा ध्यान से देखो आप यहाँ पे फाइल मेनू के कई सारे ओप्संस आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं इस स्टूडेंट हम धीरे धीरे करके सारे मेनू को क्या करेंगे यहाँ पर बढ़ेंगे तो आज फाइल मेनु का फर्स्ट ऑप्शन स्टूडेंस जो निव है इसमें कई सारे ऑप्शन्स दिये हैं इनी सारे ऑप्शन्स को हम लोग यहां पे क्या करेंगे पहले बठेंगे आजए स्टूडेंस एक गो को क्लिक करके इसका मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ ठीके और इसके साथ जो बनेगा हूँ वह क्रियेट करके भी मैं आपको यहां पे बताओंगा So students मैं हापे क्लिक कर रहा हूँ थोड़ा ध्यान से देखना आप मैं new पर क्लिक करूंगा students तो ध्यान से देखो students यह है यहाँ आपे लिखा गया text document इसका क्या मतलब है? text document का मतलब होता है students यह file जो बनेगी वह writer की बनेगी library office writer की मैं क्लिक करता हूँ students स्टूड़ा ध्यान से देखोगी मैं क्लिक कर रहा हूं अब ध्यान से देखो एक न्यू फाइल क्रियेटेट हुई यहां पे और देखो लिब्री ओपिस किसकी बनी राइटर की सो स्टूडेंट्स आई होप आप समझ गये होंगे कि न्यू पर क्लिक करने के बाद यदि टेक को ख gjशेंब और अघ्यान से देखोा है स्टूडेंच कि यहां पे कंटेंड करते हैं की तो ख़आ द्यान से देखो इस तरीके से ने प्रजेंटेशन इसका मतलब स्टूडेंच आप इसंपे क्लिक करोगी तो इंप्रेश सी स्टार्ट हो जाये गा ना श्टुडेंच थूडेंच थ्張 ध्यान से देखो student presentation हम लोग लीट अबिस में यहाफि इमप्रेस में बनाते हैं सो यहाफि एक terre क्या चालू होगा इमप्रेस ही चालू होगा सिव Extreme electrodes मैं क्लिक करता हूं ध्याइन से देखू मैंने क्लिक किया Student Subscribe त स्टूडेन्स का पार्ट स्टूडेंट्स अगला या इसपर क्लिक करोगे तो आप क्या करोगे ड्राइंग में चले जाओगी यानि LibreOffice drawing open हो जाएगा। तो मुझ करता हूँ थोड़ा सद्यान से देख हुए इस्टुडें तो ध्यान से देकिए इस्टूडेंस अर में इस्टूडेंस तो ध्यान। आपका असे ध्यान से च्छूका है देको घर मैं हाँ पर क्लिक करूँगा इस्टूडेंस तो धियान से देखो भी सटूडेंस करती है कि रीपे सब्सक्राइब अब कर सकते हैं से देखो फ़्या और में संधिया है नियुल नियुब्रिया से डैका स्टूडेंस इस पर क्लिक करते ही अब ध्यान से देखो आपको इस तरह के से आपका जो बेस है वो यहाँ पर इस तरह के से स्टार्ट हो जाएगा थ्यान से देखो कई सारे सब्सक्राइब करना है तो आपको क्रियेट करना है तो आप नेक्ट पे जाके स्टूडेंट क्लिक करो ध्यान से देखो इसके बाद फिनिस पे क्लिक कर दीजिएगा इस तो ध्यान से देखो अगली ओप्सस को देखते हैं इस चुडेंट से देखो अगला धियान से देखो यहां पे HTML document, okay students, आप इस document के उपर students HTML document को create कर सकते हो, तो मैं क्लिक करता हूँ, थोड़ा धियान से देखो, students, उपर देखो, क्या खुला यहां पे, Libre Office Writer Wave, देखो तो, क्या मतलब students, हम इसके उपर, अपनी जो भी फाइल बनाएंगे, यहां पे, वो .html के माध्यम से क्या होगी, सेव होगी ने, students, सो, क्योंकि बेब है, तो HTML format कंफों में यहां पे लगेगा ना, सो, मैं फाइल को सेव करके तुला साब को दिखाता हूँ, थोड़ा धियान से देखो, स्टूडेंट मैं से पे क्लिक करूँगा, तो डैलाग बॉक्स के भीतर यहां पे क्या खुला धियान से देखो, यहां पे तो फाइल कहां पे से बोरी है, .html में, देख रहे हैं कि नहीं स्टूडेंट से आपे, तो यहां पे प्लापने क्लिक किया था, फाइल में चूडेंट से थोड़ा धियान से देखो, होगे इसी तरीके से नेक्स्ट ऑप्सन को तो आपको दिखाया गए एक से xml form document students यहाँ पर form बनाने के लिए xml ठीक से extendable mark of language students इसका full form होता है html का full form hypertext mark of language था जो मैंने आपको पहले ही उपर बता दिया है so students आप यह भी क्या कर सकते हैं यहाँ पर create कर सकते हो वेब से related दोनों options हैं students अगला option दिया है label create करने के लिए और business card को create करने के लिए इसका क्या मतलब है students थोड़ा ध्यान से देखो की मैं अगर इसपे click करता हूं students तो ध्यान से देखो आप यहाँ पी students इस तरह का label आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर create कर सकते स्टूडैंट्स azu did लग दिया यहाँ पे इस फूर से नेम तो ध्यान से सुदें इतने दूरी दे के मैं यहाँ पे इस फूरी के से क्या कर सकता हूं यहाँ ₹ लगा सकता हूं स्टूडेंट इस तरीके से और यहाप मैं इस्कूल नेम क्या कर सकता हूं ऐसे राइट कर सकता हूं एसे ठीक है और इसके बाद स्टूडेंट मैं डॉर्डर्स लाइन यहां पर ऐसे लगा देता हूं ध्यान से देखो आप यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर डाल देता हूं जैसे कि मैं section डाल देता हूं students ध्यान से कुछी इस तरीके से ठीक है तो sections मैंने यहां पर पूट कर दिया students इधर देखो न तो उपर से जगें है न तो नीची से जगें students मेरे कहने का मतलब न तो टॉप से यहां पर छुटा है न तो राइट से इसकी लिए students आप क्या करोग यहां पर format में जाओ students ध्यान से देखो इसमें settings दिया है क्या लिखा गया है यहां पर left से margin आपको देना है तो यहां से बढ़ाओ students देखो बढ़ रहा है और जो top से margin होगी students उसको भी आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा बढ़ाना पड़ेगा सो थोड़ा ध्यान से देखो students यहां पर hide और width रखा है ठीक है इसकी कहिन कई पर setting इसकी आपको मिल जाएंगी टॉप के लिए सो मैंने भी टॉप में ऐसे छोड़ दिया students ध्यान से देखो यदि मैं यहां पर new document पर क्लिक करता हूं students तो ध्यान से देखो डाकोमेंट आपका यहां पर create होके इस तरीके से मिल गया है देखो तो डाकोमेंट के उपर printed है कि इस्टूडेंस इदर साइट से इतनी जगए छोड़ दिया है टॉप से भी आप यहां पर दूरी को कर सकते थे स्टूडेंस आई होप यूंडेस्टेंड यहां पर किस तरीके से न्यू के अंतरगत यहां पर label option का प्रियोग कर सकती हूँ ओके स्टूडेंस नेक्स्ट ऑप्शन दिया यहां पर business card इस पर क्लिक करके स्टूडेंस ध्यां से दिख्वें यहां पर ठीक है मैं यहां पर लिख सकता हूं कंपनी का एडरेस ठीक है तो मैं कंपनी के वज़ाए में product यहां पर राइट करते था हूं ठीक है इस तरीके से स्टूदेंस, ठीक है, इसी तरह से स्ट्टेंस जो भी कोंटेंट ठोंगे आप क्या करोगी? RIP करें आपको करा करने। invention एसे। ठीक है, मैंने यहाँ पर डाल दिया। कमपनी नेम हो गया, ठीक है, यहाँ पर मैंने लिख दिया पार्ट जो भी चीजिए कमपनी क्या करती हो, वहाँ पर सेल्स करती है, सेल पार्ट मैं ऐसे लिखता हूँ, सेल, यहाँ पर ठीक है students, तो आप कुछ भी यहाँ पे रैट कर सकते हो जिस तरह के से company वरकिंग करती होगी उस तरह के चीजों को आप यहां पे बना सकते हो ने स्टूडेंस ओके स्टूडेंस ध्यान से देखो मैंने कुछ इस तरीके का बनाया आप अपने इच्छानुसार जिस तरह का कंपनी वर्किंग कर रही होगी उस तरह की फॉर्मेट और उस तरह की चीज़ों आप यहाँ पर एड करोगे आइटम्स को फिर से यहाँ पर नू भी ध्यान से देखो मास्टर डwydd में इस तोड़ा इसके बारे में आप सुनिए मास्टर डाकॉमेंट का प्रेoundी स्टूडेंस हम जब करते हैं जब कोई बढ़ा प्रोजेक्ट हम लोगँ काम कर रहे होते हैं तो एक अलग से हम लोग पेज बनाते हैं जिससे मास्टर डाकॉमें सेहाँ पर धियान से देखो इस्टुडेंट से master document आपके सामने इस तरीके से खुल जायेगा यह master document है students जब मैं इसे save करूँगा तब आपको नजर आएगा यह master है कि क्या है ठीक है नता तो ध्यान से देखो students मैंने master document लिया था इसी की वज़े से यहां पर देखो क्या लिखा है dot O dm ठीक है और स्टुडेंस मास्टर डागोमेंट का जो इक्सेंशन होता है इस्टूडेंस त्यान से देखो क्या होता है dot O dm एकर मैं फाइल को सेव कर दूंगा स्टूडेंस यहां पर यह तो dot O dm में क्या हो जाएगी सेव हो जाएगी ने स्टूटेंस दियान से देखो मैंनेошいた यहां पे कुछ भी फाइल का ना मेंा confess in b आम यहां पे दे सकता हूं अरे सट हुआ मैंने इस तरीके से असे के नाम से थाइल को लास्टेश्टेश्ट यहाँ पी रखी होगें उसे ब यहाँ पे इंशिर्ट कर शक्ते होगें से तोड़ा थियां से देखो आप यहाँ सकती है है अलग-अलग टाइप के है minutes कोई भी है चलिक कर नहुकं तो इस तरी के सिखन कर रहा है अल कट्रेपी करूंगा तो इस तरीके से अपको शोآरा है तो सारे अप्को टैंप्लेटत थ स्हांफ पर डिख जाएगा ऑफ पूछ राई your name students तो आप इस पर क्या कर सकते हूँ यहां पर अपने नाम को क्या कर सकते हूँ डाल सकते हूँ जैसे मैंने कहा कि राकेश का इसको क्या कर रहे हैं ठीक है जिसका रिजुम बनाना उनका नाम क्या है राकेश है तो आप राकेश को मारे यहां पर डाल सकते हूँ यहां पर आप अपनी इच्छा नुसर जब इनका प्रियोग करना है तो आप क्या कर सकते हो इनको इंसर्ट कर सकते हो अपने डाकॉमेंट पे और किसी भी काम को फास्ट और इजी तरीके से क्या कर सकते हो ने students आप लोग ने फाइल के सारे options को पढ़ लिया होगा students जो मैंने आपको यहां पर बताए है students एक बात और बता दें आपको कि इन सारे options की मैं separate video बनाऊंगा थोड़ा थ्यान से देखो students यहां पे html document के लिए label के लिए business card master document और template इन सभी की वीडियो आपको separately बना के मैं upload करूँगा ठीक है students अभी मैं आपको file menu पढ़ा रहा हूं सो file menu के options में मुझे ऐसे ही पढ़ाना था सो मैंने इन सभी के भारे में आपको यहां पे जानकारी दी इनकी अलग से में वीडियो बना के upload कर दूँगा जिससे आप इसको पूरा का पूरा अच्छे तरीके से आपके लिए clear हो जाएगा सो students I hope आपने समझ लिया होगा students हमारे वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर दिजिए students वेल आइकन को हिट कर दिजिए जिससे कि आपको latest वीडियो का update प्राप्त हो सकी ओके students computer speed चैनल की वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत थन्यवाद मिलते हैं नेकी वीडियो में thank you for watching this video